Hello friends, welcome to our channel Gyan Ganga Ayurveda classes में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं humerus short note. तो जो एग्जाम में हम लोग को जो पॉइंट याद रखने चाहिए हम उसके पॉइंट ऑफ व्यू से आज बात करेंगे। तो अब देखते हैं humerus bone. Humerus bone में अगर बात करेंगे तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन आता है। इंट्रोडक्शन में बात करेंगे तो ह्यूमरस क्या है? Humerus is the bone of arm. क्या है? Bone of arm. दूसरा पॉइंट अगर इसमें देखें तो अगर ह्यूमरस अपर लिम्ब की बात करें तो सबसे लॉन्गेस्ट बोन होती है। तो लॉन्गेस्ट बोन कहाँ का? अपर लिम्ब, अपर लिम्ब का लॉन्गेस्ट बोन है। उसके बाद देखेंगे सेकंड पॉइंट साइड डिटर्मिनेशन, जो कि हर एक बोन में आपको लिखना ही लिखना है और एग्जाम में अलग से भी पूछा जाता है, तो अच्छा है कि हम इसको याद कर लें। तो यहाँ देखेंगे ह्यूमरस केस में, ह्यूमरस में तीन पॉइंट्स होते हैं साइड डिटर्मिनेशन के। देखेंगे पहला, अपर एंड is rounded. तो पहला पॉइंट में क्या है? अपर एंड क्या है? राउंडेड होता है। टू फार्म, राउंड होता है और साथ ही साथ क्या बनाता है? To form the head, head का फॉर्मेशन करता है। साथ ही साथ इसमें देखेंगे अपर एंड तो राउंडेड हो गया, लोअर एंड क्या है उसमें? पहला पॉइंट में लोअर एंड क्या है? एक्सपैंडेड होता है, देखते होंगे एक्सपैंडेड, ठीक है। अब देखते हैं दूसरा पॉइंट। दूसरा पॉइंट कह रहा है कि हेड is directed, क्योंकि हेड की खासियत होती है इसके अपर एंड राउंडेड होता है टू फॉर्म हेड। तो हेड क्या होता है? हेड जो होता है अपर एंड में directed medially, head directed medially upward and backward. तो तीन पॉइंट है इसमें, head is directed medially, upward and backwards. तीसरा पॉइंट देखेंगे साइड डायरेक्शन में, तो लेसर ट्यूबरकल, जो लेसर ट्यूबरकल होता है, लेसर ट्यूबरकल क्या होता है? Projects from front of upper end. तो ये एक तरह से अपर एंड में फ्रंट में होता है, फ्रंट में होता है। और एक तरह से यही ध्यान रखिएगा, जो इसमें लेसर ट्यूबरकल होता है ये फ्रंट में होता है, और इसको इसमें देख, देख सकते हैं जो ग्रेटर ट्यूबरकल होता है, ग्रेटर ट्यूबरकल ये लेटरल होता है उसके, लेटरली। तो ध्यान रखेंगे जो लेसर ट्यूबरकल फ्रंट में होता है जबकि ग्रेटर ट्यूबरकल लेटरली होता है। अब बात करते हैं कि हम लोग Humerus bone को कितने पार्ट्स में पढ़ते हैं। तो पार्ट्स ऑफ Humerus की बात करेंगे, इसको थ्री पार्ट्स में पढ़ते हैं। जैसा कि लॉन्ग बोन, हर एक लॉन्ग बोन को हम लोग थ्री पार्ट्स में पढ़ते हैं, upper end, shaft, lower end. Upper end और लोअर एंड के बीच में एक पॉइंट होता है जो मेन बोन का पॉइंट बोन होता है, that is called shaft. तो आइए हम एक एक करके बात करते हैं। अब देखेंगे यहाँ पर हम लोग पहले अपर एंड की बात करेंगे। तो upper end, a upper end, तो अपर एंड को हम लोग कितने हेडिंग के अंतर्गत पढ़ेंगे, क्योंकि हम लोग को यही याद रखना है। तो हम लोग के यहाँ सेवन पॉइंट्स पढ़ने हैं, अर्थात सेवन पॉइंट को हम के अंतर्गत हम लोग अपर एंड को पढ़ेंगे। तो इसमें देखेंगे पहला जो पॉइंट है, पहला पॉइंट है क्या है, हेड है। पहला पॉइंट हेड है, तो पहला पॉइंट हेड होता है। तो हेड के बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी कहा है कि हेड क्या होता है, कि head is directed medially upper upwards and backward. ये लिख सकते हैं, head directed medially upwards and backward. और ये क्या करता है, एक तरह से हेड जो होता है आर्टिकुलेट करता है with glenoid cavity of the scapula, और क्या बनाएगा, शोल्डर ज्वाइंट बनाएगा। तो इतना पॉइंट आप लिख सकते हैं, लेकिन हेड याद रखना चाहिए। उसके बाद देखेंगे सेकेंड पॉइंट। सेकेंड पॉइंट की बात करेंगे तो यहाँ पर, यहाँ पर एक एनाटॉमिकल नेक है। क्या है, एनाटॉमिकल नेक। तो एनाटॉमिकल नेक, एनाटॉमिकल नेक क्या होता है, इसके बाद देखेंगे एनाटॉमिकल नेक। सेकंड पॉइंट है एनाटॉमिकल नेक। तो एनाटॉमिकल नेक होती क्या है, एक लाइन होती है, जैसे हम लोगों ने अपर एंड में ही पढ़ रहे हैं कि लाइन ऐसी लाइन है that separate head from rest part of upper end, अर्थात जो अपर एंड के जो सेवन पॉइंट होते हैं उनको, हेड को जो लाइन अलग कर दे rest of the seven part six part से, उसको बोलते हैं एनाटॉमिकल नेक। थर्ड पॉइंट हम लोग देखेंगे लेसर ट्यूबरकल। लेसर ट्यूबरकल क्या होता है, लेसर ट्यूबरकल एक तरह से एंटीरियर एस्पेक्ट में हम लोगों ने बात किया था, एंटीरियर, एंटीरियर एस्पेक्ट में एक एलिवेशन है, एलिवेशन है, ठीक है ना, उभार है जो कि इलोंगेटेड होता है, इलोंगेटेड, ठीक है, इतना याद रखिएगा। उसके बाद देखेंगे ग्रेटर ट्यूबरकल। ग्रेटर ट्यूबरकल क्या होता है, लेटरल एस्पेक्ट में होता है, लेटरल, लेटरल एस्पेक्ट में एलिवेशन होता है जो कि इलोंगेटेड होता है। आगे इसका यूज बताएंगे। इंटरट्यूबरकल सल्कस, तो इंटरट्यूबरकल सल्कस क्या होता है, जो लेसर ट्यूबरकल और ग्रेटर ट्यूबरकल के बीच में एक साइड में लेसर ट्यूबरकल है जो एंटीरियर है, फ्रंट में है, और जो ग्रेटर जो ग्रेटर ट्यूबरकल है लेटरल एस्पेक्ट में है। इन दोनों के बीच में क्या होता है, एक सल्कस होता है। इसको हम दूसरा नाम, नाम कह देते हैं बाइसिपिटल ग्रूव, बाइसीपिटल ग्रूव। इस ग्रूव की खासियत क्या होती है, इसके दो लिप होते हैं, एक होता है लेटरल लिप, लेटरल लिप, एक होता है मीडियल लिप, मीडियल लिप। तो देखेंगे जो लेटरल लिप होता है, क्योंकि लेटरल लिप मतलब लेटरल साइड में है, तो ये किसके थ्रू बना होता है, ये एक तरह से ग्रेट, ग्रेटर ट्यूबरकल के थ्रू बना होता है, तो इसको बोलते हैं greater G T, greater tubercle के इलोंगेशन से बेस बनता है। जो मीडियल लिप होता है वो लेसर ट्यूबरकल के इलोंगेशन की वजह से बनता है, तो इतना आप लोग को याद रखना चाहिए। तो लेसर जो लेटरल लिप होता है वो ग्रेटर ट्यूबरकल इलोंगेशन से बनता है, एक्सटेंशन से बनता है, जबकि जो मीडियल लिप होता है वो ले, लेसर ट्यूबरकल के इलोंगेशन से बनता है। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे मॉर्फोलॉजिकल नेक। एक पॉइंट होता है मॉर्फोलॉजिकल नेक, एक तरह से एपिफाइसिस और डायफाइसिस के बीच का कनेक्टिंग लिंक होता है, इसको हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ेंगे। लास्ट पॉइंट होता है सर्जिकल नेक। सर्जिकल नेक क्या होता है कि लाइन सेपरेटिंग, मतलब अपर एंड को शाफ्ट से सेपरेट करे, line, a line separate from upper end to shaft. अभी तक आप लोगों ने देखा जो एनाटॉमिकल नेक था वो क्या करता था, a line separating head from the rest of the upper end था, जबकि सर्जिकल नेक क्या हो रहा है, यहाँ पर एक लाइन सेपरेटिंग, एक लाइन है जो सेपरेट करता है अपर एंड, पूरे पूरे अपर एंड को किससे, शाफ्ट से सेपरेट कर रहा है। अगर सपोज करिए कि ये पॉइंट अगर यहाँ से लेकर पूरा अपर एंड है और ये यहाँ तक शाफ्ट है, तो यहाँ इसके चारों तरफ एक लाइन है इसके पॉइंट के लांग, जो कि इसको हम लोग सर्जिकल नेक कहते हैं, और इसके अलांग ज़्यादा ज़्यादा फ्रैक्चर की संभावना होती है, इसलिए इसको सर्जिकल नेक कहते हैं। अब बात करते हैं शाफ्ट की, जो सेकंड पॉइंट था हम लोग का शाफ्ट। तो देखेंगे शाफ्ट की बात करेंगे तो यहाँ पर थ्री बॉर्डर थ्री सर्फेसेस पढ़ने होते हैं। थ्री बॉर्डर में पहले हम लोग बॉर्डर्स की बात करते हैं। यहाँ पर थ्री, थ्री बॉर्डर दिखाया गया, anterior border, lateral border, medial border. Anterior border की खासियत क्या होती है कि इसका जो अपर पार्ट होता है क्या बनाता है, ये बनाता है lateral lip, lateral, lateral lip का फॉर्मेशन करता है। और साथ ही साथ क्या और क्या इस पर खासियत होती है, इस पर deltoid tuberosity, deltoid, deltoid tuberosity, anterior margin, anterior मार्जिन होती है। डेल्टॉइड ट्यूबरोसिटी की एंटीरियर मार्जिन इस पर पाई जाती है। तो ध्यान रखिएगा कि लेटरल लिप बनाती है, साथ ही साथ डेल्टॉइड ट्यूबरोसिटी का एंटीरियर मार्जिन पाया जाता है। दूसरे नंबर पे है लेटरल बॉर्डर। लेटरल बॉर्डर क्या करता है कि लेटरल बॉर्डर एक तरह से नीचे की तरफ जाके लोअर डाउन में ये क्या बनाता है, lateral supracondylar ridge, lateral supracondylar ridge, इतना याद रखिए। उसके बाद देखेंगे कि थर्ड पॉइंट है मीडियल बॉर्डर। मीडियल बॉर्डर क्या होता है, ये एक तरह से मीडियल लिप बनाता है, medial lip of, medial lip of inter bicipital groove, inter tubercular sulcus, I T C, I T S, intertubercular sulcus, medial lip of intertubercular sulcus बनाता है। जबकि एंटीरियर बॉर्डर क्या कर रहा था, lateral lip of intertubercular sulcus बना रहा है। इसके बाद देखेंगे हम लोग सेप्ट के सरफेसेस के बारे में। थ्री सरफेसेस है, anterolateral surface, anteromedial surface, posterior surface. तो देखेंगे एंट्रोलेटरल सरफेस जो होता है कौन-कौन से बॉर्डर से मिलकर बना होता है, एंटीरियर बॉर्डर और लेटरल बॉर्डर के मिलने से बना होता है। मतलब किसके बीच होता है, एंटीरियर बॉर्डर और लेटरल बॉर्डर। तो नाम में ही इसमें छिपा हुआ है कि एंटीरियर बॉर्डर और लेटरल बॉर्डर के बीच का जो सरफेस होता है उसको बोलते हैं एंट्रोलेटरल सरफेस। इसकी खासियत क्या होता है, यहाँ पर डेल्टॉइड ट्यूबरोसिटी होता है। क्या होता है, डेल्टॉइड ट्यूबरोसिटी, जो कि वी शेप होता है, वी शेप होता है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे हम लोग दूसरा है एंट्रोमीडियल सरफेस। एंट्रोमीडियल सरफेस अर्थात एंटीरियर बॉर्डर और मीडियल बॉर्डर के बीच का जो सरफेस होता है एंट्रोमीडियल सरफेस कहते हैं। और इस पे क्या होता है, ये एक तरह से फ्लोर बनाता है, जो intertubercular sulcus, intertubercular sulcus का फ्लोर बनाता है, सिर्फ एक तरह से बेस बनाता है, फ्लोर बनाता है। साथ ही साथ क्या होता है, इस पे न्यूट्रिएंट फोरामेन पाया जाता है, न्यूट्रिएंट फोरामेन प्रेजेंट होता है। और तीसरा पॉइंट है हम लोग का पोस्टीरियर सरफेस, जो कि किसके बीच होता है, एंटी लेटरल बॉर्डर और मीडियल बॉर्डर के बीच होता है, पीछे होता है। और इस, इस पे क्या होता है, ये, ये सरफेस क्या करता है, क्रॉस्ड करता है, इस सरफेस से रेडियल ग्रूव क्रॉस करता है, रेडियल ग्रूव, रेडियल, इसको हम लोग स्पाइरल भी बोलते हैं, स्पाइरल ग्रूव क्रॉस होता है, ठीक है। इसके बाद देखेंगे लोअर एंड, जो humerus का लोअर एंड होता है वो दो पार्ट में डिवाइड होता है, आर्टिकुलर पार्ट और non articular part. Articular part का मतलब कि जो लोअर एंड रेडियस का हो, humerus का होता है वो रेडियस और अल्ना के साथ कहीं ना कहीं एल्बो ज्वाइंट का फॉर्मेशन करता है। तो जो ज्वाइंट में इन्वॉल्व होते हैं, फॉर्मेशन इन्वॉल्व होते हैं, उसको बोलते हैं आर्टिकुलर पार्ट। जो इन्वॉल्व नहीं होते हैं, जो आर्टिकुलर नहीं करते, उसको नॉन आर्टिकुलर पार्ट कहते हैं। तो देखेंगे आर्टिकुलर पार्ट को हम लोग दो पार्ट में बांटे हैं, एक कैपिचुलम, दूसरा ट्रॉक्लिया। कैपिचुलम क्या होता है कि हम लोग देखते हैं कि ये राउंडेड प्रोजेक्शन है, कैपिचुलम राउंडेड प्रोजेक्शन है, राउंडेड प्रोजेक्शन है, और ये head of articulate with the head of radius, ये रेडियस के हेड से आर्टिकुलेट करता है, के हेड से आर्टिकुलेट करता है। जबकि ट्रॉक्लिया क्या होती है, पुली शेप्ड होती है, पुली शेप्ड होती है, जो कि क्या बनाती है, ये एक तरह से ये आर्टिकुलेट करती है एक तरह से ट्रॉक्लियर नॉच ऑफ अल्ना, तो अल्ना के ट्रॉक्लियर नॉच से आर्टिकुलेट करती है, ट्रॉक्लियर नॉच किसके, अल्ना से। और यहाँ पर एक चीज फॉर्मेशन होता है that is called carrying angle, carrying angle, इसका अलग से हम लोग वीडियो देखेंगे। इसके बाद देखेंगे हम लोग नॉन आर्टिकुलर पार्ट्स। तो नॉन आर्टिकुलर पार्ट वो पार्ट होता है जो कि एल्बो ज्वाइंट के फॉर्मेशन में इन्वॉल्व नहीं होता है। तो उसमें देखेंगे कौन कौन से पॉइंट है, पॉइंट याद रखना है आप लोग को। तो पॉइंट किस तरह से याद रखेंगे, मीडियल इपिकोंडाइल, देखेंगे दो इपिकोंडाइल है, पहला मीडियल इपिकोंडाइल, दूसरा लेटरल इपिकोंडाइल। फिर देखेंगे लेटरल सुप्राकोंडाइलर रिज, दूसरा है मीडियल सुप्राकोंडाइलर रिज। तो देखेंगे यहाँ पर लेटरल मीडियल, लेटरल मीडियल कुछ इस तरह से है, epicondyle epicondyle, lateral epicondyle, medial epicondyle, lateral supracondylar ridge, medial supracondylar ridge. Fifth point देखेंगे कोरोनॉइड फोसा, सिक्स पॉइंट देखेंगे radial fossa and seventh point है ओलेक्रेनॉन फोसा। तो हम लोग एक एक पॉइंट को एक्सप्लेन कर देते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे मीडियल एपिकोंडाइल क्या होता है कि जो लोअर एंड में, लोअर एंड में लोअर साइड में क्या होता है कि वहाँ पर एक इलोंगेटेड बोनी प्रोजेक्शन होता है that is called medial epicondyle, वो भी मीडियल साइड में होता है। उसी तरह से लेटरल लोअर एंड में ही लेटरल एस्पेक्ट में देखेंगे एक बोनी प्रोमिनेंस होता है that is called lateral epicondyle. उसी के बाद देखेंगे कि lateral supracondylar ridge, lateral supracondylar देखेंगे, सुप्रा, सुप्रा मीन्स किसके ऊपर, सुप्राकोंडाइलर, तो जो कोंडाइल था, एपिकोंडाइल था, उसके जस्ट एबव, लेटरल एपिकोंडाइल के जस्ट एबव लोअर एंड में जस्ट एबव क्या होगा, एक बोनी प्रोजेक्शन है, that is called lateral supracondylar ridge. Ridge एक इलोंगेटेड स्ट्रक्चर है। और उसी तरह से देखेंगे मीडियल सुप्राकोंडाइलर रिज, ये क्या होगा, मीडियल एस्पेक्ट में मीडियल एपिकोंडाइल के जस्ट अबव यहाँ पर एक प्रोजेक्शन है, that is called medial supracondylar ridge. तो ध्यान रखना है, यहाँ पर हम लोग को एपिकोंडाइल रखेंगे, एपिकोंडाइल मीडियल एपिकोंडाइल के ऊपर क्या होगा, मीडियल सुप्राकोंडाइलर रिज होगा, और लेटरल एपिकोंडाइल के ऊपर क्या होगा, लेटरल सुप्राकोंडाइलर रिज होगा। नेक्स्ट पॉइंट देख रहे होंगे फिफ्थ, कोरोनॉइड फोसा। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पहले तो किस बोन में पाया जाता है, तो Humerus के लोअर एंड पाया जाता है। इसमें क्या है, depression just above the anterior aspect of trochlea. जो ट्रॉक्लिया था, जो ट्रॉक्लिया था जो कि पुली शेप्ड था, उसके एंटीरियर एस्पेक्ट में देखेंगे तो एक डिप्रेशन है, और क्या करता है, it accommodate with the coronoid processes of ulna when ulna is elbow is flexed. उसी तरह से देखेंगे रेडियल फोसा। रेडियल फोसा क्या है कि a depression present just above the anterior aspect of capitulum. तो कैपिचुलम, तो यहाँ देखेंगे एक कैपिचुलम है, एक ट्रॉक्लिया है। तो ट्रॉक्लिया के एंटीरियर एस्पेक्ट में जो एक depression that is called coronoid fossa, और कैपिचुलम के एंटीरियर एस्पेक्ट में एक depression that is called radial fossa. यहाँ हेड ऑफ रेडियस आर्टिकुलेट करता है। उसको देखेंगे ओलेक्रानॉन फोसा। ओलेक्रानॉन फोसा क्या है कि lie just above the posterior aspect of the trochlea. Trochlea के पोस्टीरियर एस्पेक्ट में ये एक फोसा पाया जाता है। It accommodate the olecranon process of ulna. Olecranon fossa जो होता है वो olecranon process of ulna, ulna के साथ एकोमोडेट कर रहा है व्हेन एल्बो इज एक्सटेंडेड। तो एल्बो क्या है, एल्बो जब एक्सटेंड है उस कंडीशन में olecranon fossa olecranon process of ulna के साथ एकोमोडेट कर रहा है, मतलब ज्वाइंट बना रहा है। तो इस तरह से हम लोग बात कर लिए हैं कि ये एक तरह से बेसिक चीज़ें हो गई Humerus के बारे में। धन्यवाद।